कोर्स-6 गणित में आकलन, इसमें पांच भाग हैं और पांच भाग में से जीरो से शुरू होकर के पाँच तक चलेंगे। इनमें जीरो से लेकर के चार भाग तक, यानी भाग जीरो परिचय, भाग एक, भाग दो, भाग तीन और भाग चार, इनमें कुछ प्रश्नोत्तरी बीच-बीच में प्रयोग की गई है। उन सभी को इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, यानी कि भाग शून्य से लेकर के दो तक की। और इसके बाद में नेक्स्ट जो पार्ट होगा वो भाग तीन और चार की प्रश्नोत्तरी का होगा और उसके बाद में नेक्स्ट और अंतिम भाग होगा वो पाँच, जिसमें संपूर्ण जो आकलन वाली परीक्षा की प्रश्नोत्तरी है उसको शामिल किया गया है। तो इसलिए आप वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें। तो सबसे पहले हम देखते हैं भाग शून्य, एक और दो में जो महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी प्रयोग की गई है उन सभी प्रश्नोत्तरी को कवर करेंगे। इससे पहले बता दूं, यदि आपने अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो उन्हें ज्वाइन जरूर कर लें, उनके लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। साथ ही बताना चाहूँगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें, यदि आपने टेलीग्राम अभी तक इंस्टॉल नहीं किया है तो आप व्हाट्सएप को छोड़ के टेलीग्राम ज़्यादा ज़रूरी रहेगा, क्योंकि आवश्यक है आगे आने वाले दिनों में देखते हुए कि जो प्राइवेसी पॉलिसी है वो व्हाट्सएप की चेंज हो गई है, जो हम लोगों के लिहाज से सही नहीं है। इसलिए आप टेलीग्राम को ज्वाइन करें, वो ज़्यादा बेटर ऑप्शन रहेगा। अभी तक हमने पांच प्रशिक्षणों को, जैसा कि आपको मालूम है कि इकतीस मार्च तक हमें पच्चीस प्रशिक्षण पूरे करने हैं और उनका पॉकेट पीडीएफ जारी कर दिया गया है। तो वो यदि आपके पास नहीं है तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहें, मैं आपको बारी-बारी से इनकी वीडियोज़ देता रहूँगा, साथ ही साथ उन प्रशिक्षणों के लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलते रहेंगे। तो ये जो कोर्स नंबर छः है गणित में आकलन, इसका लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जा कर के आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं किन प्रश्नों को और कैसे प्रश्नों को शामिल किया गया है। अंत तक जरूर देखें।
हेलो शिक्षक साथियों नमस्कार। आप देख रहे हैं DailyGrow यूट्यूब चैनल और इसमें हम लोग जो पॉकेट बुक हम लोगों को पीडीएफ में मिली हुई है और इसमें अभी तक हम लोग पांच प्रशिक्षण कर चुके हैं। इसमें पच्चीस प्रशिक्षण हैं जिनको इकतीस इकतीस मार्च तक करना है और इनमें से ये है छठवां प्रशिक्षण गणित में आकलन कोर्स से परिचय। और कोर्स से परिचय में जो भी पॉइंट्स हैं, जो भी खंड हैं, उनमें जो भी प्रश्नोत्तरी है उसको हम देखते हैं। तो शुरू करते हैं इसको और देखते हैं प्रश्नोत्तरी पहली कौन सी इसमें प्रयोग की गई है।
तो यहाँ पर जो परिचय में सात खंड है, उसमें दूसरे खंड में एक प्रश्न है, हमारे ध्यान बच्चों के आकलन पर ना होकर किस पर होगा, आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। तो यहाँ पे लगता तो ऐसा ही है कि सभी विकल्प सही होने चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो चर्चा की गई है इस इसमें तो मुख्य रूप से यहाँ पर दो चीज़ों पर चर्चा की है। पहला है आकलन क्या है, इसे कैसे करें, और चौथा विकल्प है सीखने सिखाने का और आकलन को कैसे बेहतर बनाएं।
मेरी तरह अधिकतर शिक्षकों को शायद सभी प्रश्नों के उत्तर चाहिए होंगे, लेकिन इस कोर्स में हम पहले और चौथे विकल्प के प्रश्न पर ज्यादा ध्यान देंगे। आइए।
तो अभी था परिचय, और परिचय में एक प्रश्न को शामिल किया गया था। अब हम लोग शुरू कर रहे हैं भाग एक, आकलन कुछ उद्देश्य। इसमें देखते हैं जो भी इम्पोर्टेंट प्रश्न शामिल किए गए हैं उनके उत्तर निकालेंगे। तो शुरू करते हैं इस भाग को और देखते हैं सबसे पहला प्रश्न इसमें कौन सा प्रयोग हुआ है। यहाँ पर भाग एक में जो उन्नीस खंड है और उन्नीस खंड में तीसरे खंड में एक प्रश्न है, इन दोनों स्थितियों में क्या अंतर है। तो यहाँ पे दो स्थितियाँ आप देख पा रहे होंगे जो चित्रों के माध्यम से दिखाई गई हैं। यहाँ पर जो दिए गए दिए गए हैं चार पॉइंट, निर्देशों की भाषा, आकलन के उद्देश्य, बच्चों से अपेक्षा और परीक्षा पत्र का प्रारूप। तो मुझे लगता है ये सभी बिंदु चारों यहाँ पर सही हैं, इनको अब हम सबमिट करते हैं।
हमारे अनुसार ये सभी विकल्प सही हैं।
तो यहाँ पर ग्यारहवें खंड में एक और प्रश्न है, आखिर बच्चों को ऐसे चुनौतीपूर्ण काम देने से क्या होगा। और यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं और इनमें से मुझे लगता है जो विकल्प सही होने चाहिए वो दूसरा और तीसरा विकल्प सही है। तो यहाँ पर उन्नीस खंडों में से सत्रह नंबर खंड में एक और प्रश्न है, अगर बच्चे इस तरह सीखने के उद्देश्य और आकलन के मापदंड जानेंगे तो उनकी सिखाने सीखने की प्रक्रिया पर क्या असर होगा। इससे यहाँ पर पांच विकल्प दिए गए हैं। पहला विकल्प है कक्षा की प्रक्रिया पर शिक्षक को फीडबैक दे पाएंगे, तो मेरे ख्याल से ये प्रश्न का उत्तर सही नहीं हो सकता है। और दूसरा है अपने सीखने के वर्तमान स्तर को जान पाएंगे। तीसरा है गणित की अवधारणाओं और प्रक्रियाओं को सीखने के में सक्रिय होंगे, सीखने और खुद की समझ के बारे में अपने आप से सवाल पूछ पाएंगे और अपने सीखने की प्रक्रिया की जांच कर पाएंगे। तो मुझे लगता है पहला छोड़कर दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा विकल्प सही होंगे। इनको सबमिट करते हैं।
पहले विकल्प के अलावा सभी विकल्प सही ही हैं। अगर बच्चों को।
अभी तक हमने परिचय और भाग एक में जो प्रश्नोत्तरी शामिल हुई उसको हल किया। अब हम देखेंगे गणित में आकलन भाग दो, आकलन किसका। इसमें जो भी प्रश्नोत्तरी शामिल हुई है उसको भी इस वीडियो में कवर करेंगे।
तो यहाँ पर भाग दो में अठारह खंड में से तीसरे खंड में एक प्रश्न है, गणित के किस पहलू का आकलन करना चाहिए? सूत्र यानी फॉर्मूला याद होना, अवधारणा और प्रक्रिया के समझ के सम, समझाए सुलझाने में इस्तेमाल करना, सूत्रों का इस्तेमाल करके सवालों के हल निकालना, समस्याओं को समझकर उन्हें हल करने की लगन दिखाना, विभिन्न आकृतियों और उनके भागों को नाम दे पाना, तार्किक सोच के आधार पर अपनी दूसरों की गणितीय सोच का विश्लेषण करना, पहाड़ों के गुणा के पहाड़ों को लिख पाना, सटीकता से सोच पाना। तो यहाँ पर मुझे लगता है दूसरा, चौथा, छठवां और आठवां ये विकल्प इसके सही होने चाहिए। तो इन्हें हम सबमिट करते हैं।
हो सकता है कि आपको लगे
मुझे तो ऐसा लगता था कि सूत्रों को याद करना, उनके आधार पर सवालों।
यहाँ पर चौथे खंड में एक प्रश्न है, इन दो उद्देश्यों में क्या अंतर है? यहाँ पर आप राइट साइड में दो उद्देश्य देख पा रहे होंगे। एक है बच्चे जोड़ घटा गुणा और भाग के सवालों को हल कर पाएंगे, और दूसरा है बच्चे जोड़ घटा गुणा और भाग के बीच के रिश्ते को समझते हुए रोज़मर्रा की समस्याएं हल कर पाएंगे। और यहाँ पर जो विकल्प चार हैं इनमें से कौन सा विकल्प सही हो सकता है? तो मुझे लगता है इन दोनों सवालों को देखते हुए समझ के स्तरों का अंतर है, तो इसको हम सबमिट करते हैं।
हमारे अनुसार तीसरा विकल्प सही विकल्प है।
यहाँ पर दसवें खंड में एक और प्रश्न है, गणितीय बातचीत में हमें बच्चों के किन गणितीय कौशलों के बारे में पता चल सकता है? तो यहाँ पर जैसे कि चित्र में आप देख पा रहे हैं एक सवाल दिया गया है। यहाँ पर दो डिब्बे रखे हुए हैं और लिखा है दूसरे डिब्बे को धक्का लगाना पड़ रहा है लेकिन पहले डिब्बे को खींच सकता हूँ, सकती हूँ। तो यहाँ पर जो चार विकल्प हैं इनमें से मुझे लगता है दूसरा और चौथा विकल्प सही होना चाहिए। स्पष्ट और उपयोगी तर्कों से अपनी सोच बताना और समस्याओं को हल करते समय अपनी सोच को व्यक्त करना, इन्हें हम सबमिट करते हैं।
इन सभी में से सिर्फ दूसरा और चौथा विकल्प सही है।